इसको कईसे करते हैं यह देख़िये हमारे पास डायलुपी मस्यूल किसको बोलते है डायलुपी मस्यूल इसमें एक प्रेशर्गेज है तर कप वाल ने साइड के साथ में आपका जो इसके साथ आया है एक टी कनेक्टर रहेगा और उसके साथ एक की रहेगा एक की का युछ क्या है मैं बाद में बताता हूं पहले देखते हैं कैलिब्रेशन कैसे करते हैं कर देखना है इसका काप साइड को इधर से डिसकनेक्ट करें इसका काप यहां से खूल देंगे इसको भी निकाल देना है काप को अलग कर दिया इसके बाद यह टी कनेक्टर यहां पर लगाएंगे इस पॉइंट में डायरेक्ट में पाइप जाता है कि इसके बाद में है यह मेरा जो एल बीपी मसीन का काप है इसको इस साइड में लगाएंगे यहां पर लगा दिया अपी और एक चीज बचा होगा है इसको लगाएंगे हम ऐसे इसको इस टी पॉइंट पे लगा देना है यह लग गया अभी हमको देखना है करेंगे जो यहां पर मर्कुरी लेबल जाएगा वही से मेरा यह प्रेसर गेज भी उतना ही उठना चाहिए तो आभी मैं इधर से पांप दूँगा इसको स्टार्ट करता हूं उसको उदर लाइट उतर पर हूं यह देखिए मैं सिंपली इसको बाइंट करिया हूं इसके बाद इधर से पांप दिया तो देखिए अब यह देखिए जीदर मर्कुरी लेवल जीतना जा रहा है इस साइट में उतना ही प्रेसर गेज भी उड़ रहा है इससे पताप चल आए यह बीपी मशीन एकदम ठीक है इसमें कोई इरर नहीं कोई कुछ नहीं जी इतना पांप दूगा उतना ही बरक्री लेल जा रहा है पूरा सेम चेंद दोनों में दिख रहा है तो इसका केलिब्रेट हो गया रिजी वैरी सिंपल खूछ है नहीं इसमें बस खली यह देखना है कहां पर क्या चीज लगाना है इदर मेर्कुरी वाला कप को खोल के बीच में टी कनेक्टर लगाना है और एक साइट में प्रेसर गे लूट सकते हैं या हाथ में लगा सकते हैं ये अफी पताता है कंखी का यूज किया दास ख 1970 के यूज तक है। इसके साथ में रहता है कि इस का यूजें सिंपली सपोज कि आक कि खैस्ट ज जूज कर दिया और पुरा निकाल दिया अनुखने הי acquisition णोलेकिन इसका कि कि इसको करने के लिए इसको कलिबरेट करने के लिए चिरिए की का यहां कोumuz करते हम कि इसको यह से कोदेंगे लगाएंगे यहां पर इसको अंदर की को गुसाएंगे इसमें फस जाएगा यह स्कूरू डाइवर जैसे और इसको इधर उदर करेंगे तो यह आटोमेटिक जीरों पर लेके आके इसको रोक सकते हैं ओके